आगरा के एत्मादपुर में एक कॉलोनाइजर में एनजीटी के साथ साथ सुप्रीम कोर्ट के नियमों की धज्जियाँ उड़ा दी। कॉलोनी काटने में आ रहे दर्जनों हरे पेड़ों का कत्ल कर दिया। इतना ही नहीं, एक किसान के खेत में रातों रात कब्जा करने की कोशिश भी की गई। खबर के संज्ञान लेते हुए चर्चित रिटायर्ड आईपीएस और अधिकार सेना के अध्यक्ष अमित ठाकुर ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म ट्विटर पर यूपी पुलिस और डीएम आगरा से तत्काल कार्रवाई की मांग की है। मामला एत्मादपुर थाना क्षेत्र के हाईवे स्थित ग्रीन वैली स्टेट कॉलोनी का है, जहां पर गांव धरहरा निवासी किसान महिपाल सिंह उप जिलाधिकारी एत्मादपुर को शिकायत में बताया कि आगरा के कमला नगर निवासी Sanjay Gupta green valley estate नाम की कॉलोनी बनाने के लिए बाउंड्री बनाने का काम कर रहे हैं। बिना उनकी जानकारी के रात में ही कॉलोनाइजर ने उनकी जमीन पर अवैध रूप से बाउंड्री खड़ी कर दी है। सूचना पर किसान जब अपने खेत पर पहुंचा तो उसने देखा कि कॉलोनी पूर्ण रूप से मानक के विरुद्ध बनाई जा रही है, जिसमें खेतों में हरे भरे नीम और पीपल के पेड़ों को काट लिया गया है। साथ ही हरे भरे खेतों की फसलों को कटवाकर बाउंड्री भी की जा रही है।
एदमापुर तहसील के ये एक बुढ़िया ताल है। यहाँ पर अंजलि लॉ कॉलेज के समीप पर एक ग्रीन वैली सोसाइटी कॉलोनी बनाई जा रही है। इसमें कल हम लोग आए, ये कॉलोनी वाला एक किसान की ज़मीन पर अवैध रूप से कब्जा कर रहा था। किसान उसके लिए उसका विरोध कर रहा है क्योंकि आपने जो ज़मीन खरीदी है वो अपना उसका पोजीशन ले, लेकिन वो व्यक्ति क्या कर रहा है, पीछे इस किसान के पीछे उसने ज़मीन खरीद रखी है, तो उसकी रास्ता के लिए वो जबरन तरीके से इस किसान की ज़मीन पर कब्जा करना चाह रहा है, जिसका हम लोग विरोध कर रहे हैं। हमने यहाँ के आके कल मौके पे देखा, हमने मौके पे आके देखा कि यहाँ पर हरे बड़े पेड़ खड़े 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 हुए थे, जिनकी हमें जड़ें मिली हैं। चालीस चालीस साल पुराने पेड़ थे, जिसमें नीम का है, पीपल का है, आम का पेड़ था, ये पेड़ थे। ये कटान किया गया है और ये लगभग लगभग मुझे लगता है यहाँ साठ से सौ बीघा के एरिया होगा हम अनुमानित। और इसमें जाने कितने पेड़ होंगे। अगर हम जब गुजरते थे तो यहाँ इतना हरा भरा वातावरण था कि यहाँ पेड़ ही पेड़ थे, और अब आप इस एरिया से गुजरते थे तो आपको ठंड महसूस होती थी। वो ठंड इसलिए महसूस होती थी क्योंकि यहाँ वृक्ष थे, पर्यावरण था। अब मैं यह कहना चाह रहा हूँ कि अगर कोई एक आम किसान एक पेड़ को काटता है तो उस पर मुकदमा पंजीकृत होता है। यहाँ पर सौ बीघा में कॉलोनी काटी जा रही है। सौ बीघा में आप अनुमान लगा सकते हैं कि कितने पेड़ होंगे और कितने
सूचना सुबह प्राप्त हुई थी हम लोगों को। उस संबंध में अभी संबंधित वन दरोगा श्री दिनेश चार जी को भेजा था। मैं स्वयं भी मौके गया मौके पर गया था। तो जांच करिए, वहाँ पे कुछ एक किसान कृषक के कुछ नीम के वृक्ष कटे हैं, तो उसकी गोलाई लेकर के और उनके खिलाफ जिन लोगों ने जिसमें संलिप्तता है उनके खिलाफ कार्रवाई की जा रही है।
पेड़ों को काट कर वहाँ से हटा भी दिया गया, जड़ें कुछ कुछ जड़ें भी मिली हैं।
जो वहाँ पर मौजूदा मौके पर स्थिति हम लोगों को मिली है उसी आधार पर हम लोग कार्रवाई करें। पूर्व में वहाँ पर अभी ऐसे कुछ ऐसे तथ्य नहीं मिल रहे हैं, जो मिल रहे हैं उसके आधार पर हम कार्रवाई करें।
सूचना पर थाना पुलिस के साथ साथ राजस्व और वन विभाग की टीम मौके पर पहुंच गई। मामला बढ़ने पर समाजसेवी संस्था सिस्टम सुधार संगठन के अध्यक्ष अंशुमन ठाकुर के साथ साथ कई कार्यकर्ता भी मौके पर पहुंच गए।
भोले वाले किसानों की जमीन पर कब्जा करके कॉलोनाइजर अवैध रूप से कॉलोनी का निर्माण कर रहे हैं, जिसमें दर्जनों हरे भरे पेड़ों को काट दिया गया है और अगर इस संबंध में सक्षम अधिकारी कार्यवाही नहीं करते हैं तो सिस्टम सुधार संगठन इसके खिलाफ धरना प्रदर्शन के लिए बाध्य होगा। तो वहीं राजस्व विभाग की टीम जांच पड़ताल कार्यवाही में जुट गई है। साथ ही वन विभाग डिप्टी रेंजर महेंद्र सिंह ने बताया कि किसान की तहरीर पर जाँच की गई है, पेड़ों के कटान के मामले में मुकदमा दर्ज कराया जा रहा है। Moon News के लिए पवन शर्मा की रिपोर्ट।